Hello, welcome to Shabnam Ki recipes. आज हम लेकर आए हैं बहुत ही मज़ेदार और बिल्कुल Dhaba Style Bhindi Masala की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपसे मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। तो चलिए देखते हैं कि ढाबा स्टाइल मसाला भिंडी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे हमने दो बड़े साइज़ के टमाटरों को ब्लेंड करके puree बना लिया है। एक बड़ी साइज़ की प्याज को हमने इस तरह दरदरा पीस लिया है। अगर आप चाहें तो इसे बारीक बारीक चॉप भी कर सकते हैं। एक टीस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। डेढ़ टेबल स्पून बेसन लिया है। इसके बाद हमने यहाँ पे कुछ सूखे मसाले लिए हैं जो कुछ इस तरह हैं। एक टीस्पून जीरा पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून Garam Masala powder, आधा टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून नमक, जो आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पर हमने 250 ग्राम यानी 250 ग्राम भिंडी ली है, जिसे हमने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। चलिए अब हम भिंडी को कट कर लेते हैं। सबसे पहले हम भिंडी के ऊपर वाले और नीचे वाले पार्ट को कट कर देंगे। उसके बाद हम इसके बीच से डेढ़ से दो इंच के टुकड़े करेंगे। फिर सभी टुकड़ों को बीच से इस तरह एक कट लगा देंगे। देखिए, हम इसे इस तरह बीच से एक कट लगा देंगे। अगर कीड़ा वगैरह हो तो भी नज़र आ जाएगा। ये देखिए, सारी भिंडियों को इसी तरह कट करके तैयार कर लिया है हमने। यहाँ पे हमने कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पे रख दिया है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। हमने डेढ़ टेबल स्पून बेसन को कढ़ाई में डाल दिया है। इसका कच्चापन दूर करने के लिए हमें डेढ़ से दो मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे भून लेना है। देखिए, बेसन का कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसमें से खुशबू आना शुरू हो चुकी है। अब हमारा बेसन अच्छे से भून के रेडी हो चुका है। चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। वापस हमने उसी कढ़ाई को गैस पे मीडियम फ्लेम पे रख दिया है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। हमने इसमें एक टेबल स्पून तेल डाल दिया है। तेल के गर्म होते ही हम इसमें कटी हुई सारी भिंडियों को डाल देंगे।
हमें इन्हें लगभग तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेना है, या फिर हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर जो है वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और भिंडी जो है वो हल्की सी सॉफ्ट होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। भिंडी को फ्राई करते हुए तीन मिनट हो चुके हैं। देखिए भिंडी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। भिंडी को निकालने के बाद वापस हमने उसी कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पे गैस पे रख दिया है। अब हम इसमें दो टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल के गर्म होते ही हम इसमें एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे 10 से 12 सेकंड के लिए हल्का सा फ्राई कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि ये आगे प्याज के साथ भी फ्राई होगा। चलिए अब हम इसमें एक बड़ी दरदरी पिसी हुई प्याज को डाल देंगे और इसे अच्छे से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, या फिर प्याज का कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन ना आ जाए तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। प्याज को फ्राई करते हुए दो मिनट हो चुके हैं। प्याज जो है अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें सूखे मसालों को डाल देते हैं। सूखे मसालों को डालने से पहले हमने गैस के फ्लेम को लो कर दिया था। सारे सूखे मसालों को हम तेल में अच्छे से भून लेंगे। मसालों को हमने एक मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें टोमेटो puree डाल देंगे। हमने दो बड़े साइज़ के टमाटरों को मिक्सी में ब्लेंड करके puree बना ली है। हमें टमाटरों को दो मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेना है, या फिर मसालों से तेल अच्छे से छूटना शुरू ना हो जाए तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। देखिए दो मिनट बाद सारे मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तेल भी ऊपर आ चुका है। जिस बेसन को हमने भून के रखा था उसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए उसका अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेंगे और इसे भी मसालों में डाल देंगे। हमने इसे पहले से ही भून लिया है, इसलिए हमें इसे मसालों के साथ सिर्फ अच्छे से मिला लेना है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर बेसन को दो मिनट तक पका लेंगे।
हमने पानी डालकर Besan को दो मिनट के लिए पका लिया है। अब हम इसमें आधा ग्लास पानी डाल रहे हैं। हमें कितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से देखते हुए हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे। हमने इसमें पहले आधा ग्लास पानी डाल दिया था, अब आधा ग्लास और डाल देंगे, यानी कि टोटल एक ग्लास पानी हमने इसमें डाल दिया है। आपको जितनी गाढ़ी या पतली ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। अभी हमारी ग्रेवी थोड़ी पतली लग रही है, पकने के बाद ये गाढ़ी हो जाएगी। अब हम इसमें उबाल आने देते हैं। देखिए हमारी ग्रेवी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें हमारी फ्राई करके रखी हुई Bhindi को डाल देंगे और इसे ग्रेवी में अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें उबाल आने देंगे। देखिए ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हम इसे ढककर छः से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि हमारी Bhindi जो है वो अच्छे से गल जाए। Bhindi को लो फ्लेम पे पकते हुए सात मिनट हो चुके हैं। आइए अब हम इसे खोलकर देख लेते हैं। देखिए Bhindi का कलर कितना अच्छा सा आ गया है और हमारी Bhindi भी अच्छे से गल चुकी है। हमारी Dhaba Style Bhindi Masala रेडी है। आप इसे रोटी या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, दोस्तों और फैमिली में शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगली ऐसी किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।